साथियों, पिछले वर्ष स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर मैंने लाल के लिए से पंच प्राणों पर चलने का आग्र किया था। उद्देश यही है कि हम सभी अपनी विरासत पर गर्व करें। गुलामी की मानसिक्ता से बाहर निकले और देश के लिए अपने कर्तब्यों को याद रखे। अपने मनिश्यों के दिखाए रास्तों पर चलना और हमारे बलिदानियों, हमारे शूर्विरों के शौरिय को याद रखना भी इसी संकल्प का हिस्सा है। राजस्तान तो धरोहरों की धर्ती है। यहां स्रजन है, उत्साह और उत्सों भी है, परिश्रम और परुपकार भी है, शौर्य यहां गर-गर के संस्कार है। रग-राग राजस्तान के परियाय है, उत्राही महत्वा यहां के जन-जन के संगर्स और संयम का भी है। यह प्रेणनास्थली भारत के अनेक गवरवशाली पलों की व्यक्तित्व की साक्षी रही है। तेजासी से पाबुजी तक, गोगा जी से रामदेव जी तक, बपा रावल से महराणा प्रताप तक। यहां के महापुरुषों, जननायकों, लोक देवताओं और समाज सुधारकों ने हमेशा देश को रास्ता दिखाया है। इतिहात का शाहिदी कोई कालखन है, जिसमें इस मित्ती ने रास्त के लिए प्रेणा न दी हो। इसमें भी गुर्जर समाज, शौर्य, पराकरम और देश भक्ति का परियाय रहा है। राश्त्र रक्षा हो या पिर संस्कृति की रक्षा, गुर्जर समाज ने हर कालखन में प्रहरी की भूमी का निभाई है। क्रांती वीर, भूपसी गुर्जर, जीने विजैसी पथिक के नाम से जाना जाता है। उनके नेत्रुत्व में बिजोलिया का किसान अंदोलन, आजादी की लड़ाई में एक बड़ी प्रेरना था। कोतवाल, दन सींजी और जोगराज सींजी ऐसे अनेग योद्धा रहे हैं जिनोंने देश के लिए अपना जीवन दे दिया। यही नहीं राम प्यारी गुर्जर पन्ना धाय जैसी नारी शक्ती की ऐसी महान प्रेणाय भी हमाए हर पल प्रेरित करती है। यह दिखाता है कि गुर्जर समाज की बेहनों ने, गुर्जर समाज की बेटियों ने कितना बड़ा योगदान देश और संस्कृति की सेवा में दिया है। और यह परंपरा आज भी निरंतर सम्रद्य हो रही है। यह देश का दुर्भाग्य है कि ऐसे अंगिनित सिनानियों को हमारे इतिहास में वो स्थान नहीं मिल पाया। जो इसके वो हकदार थे जो उन्हें मिलना चाहिए था। लेकिन आज का भारत नया भारत बीते दसकों में हुई उन भूलों को भी सुधार रहा है। अब भारत की संस्कृती और स्वतंत्रता की रक्षा के लिए भारत के विकास में जिसका भी योगदान रहा है। उसे सामने लाया जा रहा है। हूँ हूं हूँ हूँ asted